Because Prelims is just a mind game, you have to understand that सबसे अच्छी बात Prelims में यह है कि आंसर आपकी आँखों के सामने है जो मेंस और इंटर्वी में नहीं है So it's the most safest game You just need to understand the trick which UPSC follows Where it can misguide you तो अगर आपने UPSC के पिछले 15-20 साल के वेपर आपने देख लिए है तो आपको समझ में आ जाएगा कि यहाँ पर गड़ा है अगर UPSC ने इस टाइप का स्टेटमेंट रखा है तो you have to be careful about this But होता यह है कि हम वीजन वाजिर हमकी टेस्स सीरीज करके जाते है हमारा माइंड सेट उस हिसाब से बड़ बन गया है And then we try to attempt UPSC So मेरा strictly एक ही चीज़ आपको कहना है कि अगर आपका प्रेलिम्स जून में है तो मीड और में तक सारी टेस्स सीरीज खतम किजिए लास्ट 15 दीज में सिर्फ UPSC की प्रिवेस यर की पेपर्स किजिए तो आपका जो माइंड सेट है वो UPSC एंगल ते सेट हो जाएगा फिर यू विल नाट टारगेट प्रेलिम्स एक्जाम फ्रम वीजन और वाजिराम पॉंट अव्यू यू विल दू इत फ्रम UPSC पॉंट अव्यू